हेलो फ्रेंड्स, मैथमेटिक्स यानी कि गणित में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और इस प्रकार क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं एग्जामों में। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जो क्वेश्चंस हैं उनको सोल्व करते हैं और इसी प्रकार के जो क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे तो आप लोग उस सबको सोल्व करते जाइएगा। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन है, ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर ए सी तथा कोण बी बराबर पैंतीस डिग्री है, उसमें ए डी आधार बी सी की माध्यिका है, तदनुसार कोण बी ए डी कितना होगा। ये ऑप्शन है आपका पैंतीस डिग्री, एक सौ दस डिग्री, पचपन डिग्री और सत्तर डिग्री। तो ये क्वेश्चन भी है, तो आप लोगों को ये ध्यान रखना। मैंने त्रिभुज में आप लोगों को सारी चीज़ों को बताया था, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सारी चीज़ों को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे समद्विबाहु त्रिभुज कह रहा है, तो मान लेते हैं हम लोग इसको समद्विबाहु त्रिभुज ड्रॉ कर लेते हैं, जिसमें से ये बराबर ये है, यानी कि ए बी और सी कर लिए हैं। तो ए बी के बराबर ए सी ये कहा गया है और कोण बी जो है पैंतीस डिग्री होगा, यानी ये जो है थर्टी फाइव डिग्री एंगल में है। अब इसमें ए डी जो है आधार बी सी की माध्यिका है, ए डी जो होगा वो आधार बी सी की माध्यिका होगा, यानी कि इसको हम लोग माध्यिका खींच लेंगे, डी हो जाएगा। तो ये जो डी है माध्यिका है वो इसको 90 डिग्री पे काटेगी यहाँ पे, तो ये 90 डिग्री हो गया। अब देखिए ये जो है समकोण त्रिभुज एक ड्रॉ हो गया ये, तो ये 90 डिग्री है, तो ये कितना डिग्री होगा, ये 45 डिग्री और ये भी हमारा 45 डिग्री का हो जाएगा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना, ये प्रॉपर्टीज में आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये 45 डिग्री, ये 35 डिग्री है। अब हम लोग देख रहे हैं कि जो है त्रिभुज जो है ए बी सी में क्या होगा कि कोण ए, कोण बी और कोण सी मिला के कितना होना चाहिए, तो वो होना चाहिए हम लोगों का 180 डिग्री होगा। तो कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री होना चाहिए ये हम लोगों का। यहाँ पे कोण बी जो है हम लोगों का पैंतीस दिया हुआ है और कोण सी भी हम लोगों का 45 दिया हुआ है। तो कोण ए हम लोगों को निकालना है, ये 180 डिग्री होता है। तो अब इसको हम लोग देख लेते हैं, तो कोण ए बराबर कितना हो जाएगा हम लोगों का, ये हम लोगों का 80 डिग्री इधर का बराबर 180 हो जाएगा। तो कोण ए बराबर हम लोगों का 100 डिग्री यहाँ पे हो गया है। लेकिन हम लोगों को ये जो है एंगल डी ए और सी जो है वो 45 डिग्री ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ ये वाला एंगल को निकालना है, यानी कि कोण बी ए डी को निकालना है, ये इसी को निकालना है। तो हम लोग क्या जान रहे हैं, यहाँ पे कोण जो है ए है वो यहाँ से यहाँ तक का है, यानी कि बी ए सी का एंगल दिया हुआ है 100 डिग्री और उसमें से हम लोग को 45 गिवन है, तो हम लोग निकाल सकते हैं कि 180 यहाँ पे जो है कोण बी ए सी में से हम लोगों को घटा लेना है, किसको घटा लेना है, कोण डी सी, डी ए और सी को कौन घटा लेना है, कोण डी ए सी को घटा लेंगे। तो हम लोग को बी ए सी जो कितना है वो हम लोगों को एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ डिग्री है, यहाँ पे हम लोग देख लिए हैं। और इसमें से हम लोगों को इसको घटा लेना है, यानी कि 45 डिग्री इसको हम लोग माइनस कर लेते हैं, तो ये हम लोगों का 55 डिग्री आंसर निकल जाता है। तो हम लोगों को देख रहे हैं यहाँ पे कौन बी ए डी कितना है, तो बी ए डी निकालना था, तो कोण बी ए डी बराबर फोर्टी फाइव डिग्री। अब ऑप्शन देख सकते हैं आप लोग, ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसको आप लोग इस प्रकार से सॉल्व करेंगे। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएंगे देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी कोण बी ए सी बराबर फोर्टी डिग्री है, तो बी पर बाह्य कोण कितना होगा? यह है क्वेश्चन। ऑप्शन भी दिया हुआ सत्तर डिग्री, एक सौ दस डिग्री, अस्सी डिग्री और नब्बे डिग्री। तो इस क्वेश्चन को बनाते हैं। सबसे पहले तो फोटो हम लोगों को बनाना ही बनाना है। तो देखिए ये एक हमारा त्रिभुज हो गया जिसका नाम है ए बी और सी। ए बी के बराबर ए सी दिया हुआ ये, और कोण बी ए सी जो है forty degree, B A C forty degree, ये फोर्टी डिग्री दिया हुआ है ये। और कोण बी पर बाह्य कोण कितना होगा? तो बी पर बाह्य कोण यानी कि हम लोग इसको आगे बढ़ा लेते हैं, ये हम लोगों को डी मान लेते हैं। तो ये एंगल को हम लोगों को फाइंड करना है, ये वाला एंगल इसको। तो हम लोग जान रहे हैं कि ये जो त्रिभुज है ये समद्विबाहु त्रिभुज बन गया है, यानी कि इस भुजा के सामने वाला कोण और इस भुजा के सामने वाले कोण जो है वो बराबर होंगे। तो मान लेते हैं हम लोग ये वाला जो एंगल वो एक्स डिग्री मान लिए, इसको भी हम लोग एक्स डिग्री मान लिए। अब त्रिभुज का जो प्रॉपर्टीज होता है उसके क्या होता है, त्रिभुज के गुण के अनुसार क्या होगा, तीनों एंगल जो होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, यानी कि forty degree plus x degree plus x degree करके वन एट्टी हो जाएगा हम लोगों का। तो यहाँ पे forty degree plus two x बराबर वन एट्टी डिग्री, तो टू एक्स बराबर हमारा हो जाएगा, ये इधर जाके घट जाएगा तो ये आ जाएगा वन फोर्टी, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ जाएगा, ये इसे डिवाइड करेगा तो सेवेंटी डिग्री। तो ये एक्स का वैल्यू हमारा सेवेंटी डिग्री हो गया, यानी कि यहाँ पर भी सेवेंटी डिग्री और ये भी सेवेंटी डिग्री। तो देखिए त्रिभुज का जो है गुण है, प्रॉपर्टीज है कि सामने वाला जो भुजा है उसका एंगल भी बराबर हो गया, सेवेंटी डिग्री, ये भी सेवेंटी डिग्री हो गया। अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये ए बी और डी जो है एक सरल रेखा बन रही है, यहाँ पे एक सरल रेखा, और सरल रेखा जो है वो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनाती है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो देखिए ये वाला जो एंगल है यानी कि ए बी और सी जो है वो सेवेंटी डिग्री मिल गया है, और डी बी सी ये दोनों मिलाकर हम लोग कितना होना चाहिए, वो एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, क्योंकि ये एक सरल रेखा बना रहा है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये बाह्य एंगल भी है, कोण बी पर बाह्य एंगल है, तो बाह्य एंगल इसको मैं लिख देता हूँ, बाह्य कोण डी बी सी बराबर कितना होगा यही निकालना है। तो डी बी सी बराबर क्या हो जाएगा, तो देखिए ए बी और सी कोण ए बी सी प्लस कोण डी बी सी ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए एक सौ अस्सी डिग्री, ये सरल रेखा है इस प्रकार से। तो ए बी सी का वैल्यू हमारा सेवेंटी डिग्री हो गया है और ये कोण डी बी सी ये बराबर एक सौ अस्सी डिग्री हो गया है। अब इसको हम लोग डी बी सी बराबर क्या करते हैं, ये इधर में जाने के बाद माइनस हो जाएगा, तो जैसे आप लोग माइनस कर लेते हैं तो ये एक सौ दस डिग्री हमारा निकल जाता है। तो यही बाह्य कोण है हमारा, ये वाला एंगल निकल जाएगा। अब आप ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन किस में है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आप लोग इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी सर्कल से रिलेटेड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीस सेंटीमीटर लंबी एक जीवा एक वृत्त के केंद्र से आठ सेंटीमीटर दूर है, तदनुसार उस वृत्त की त्रिज्या कितनी है? ऑप्शन दिया हुआ तेईस सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर, उन्नीस सेंटीमीटर और सत्रह सेंटीमीटर ये है। तो ये सर्कल से सर्कल के बारे में आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो मान लेते हैं यह एक सर्कल होगी जिसका केंद्र हम लोगों ने ओ मान लिया और इसमें तीस सेंटीमीटर का एक जीवा है, तीस सेंटीमीटर का एक जीवा है, मान लेते हैं हम लोग ये तीस सेंटीमीटर का एक जीवा मान लिए हैं, इसका नाम दे दिए ए और बी, और इसका जो लंबाई है वह तीस सेंटीमीटर है। और एक वृत्त के केंद्र से कितना सेंटीमीटर दूर है, तो वो आठ सेंटीमीटर दूर है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस दिया हुआ है वो आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है। इसका नाम हम लोगों ने सी मान लिया, चलिए ठीक है। तो उस वृत्त की त्रिज्या कितनी है, तो ये यहाँ से यहाँ निकालने के लिए कह रहा है ए ओ, या तो फिर आप ओ बी भी कह सकते हैं, यानी कि ए ओ बराबर ओ बी होगा क्योंकि ये त्रिज्या होगी और इसी को हम लोगों को निकालना है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये हमारा जैसे ही यहाँ पे इसको मिलाते हैं तो ये 90 डिग्री का एंगल बनता है और इसको जो है दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, यानी कि यहाँ पर ए सी बराबर बी सी भी हो जाएगा। अब ये जो है टोटल ये थर्टी है, ए बी जो है वो थर्टी है, तो इसको जब इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा तो ए सी बराबर बी सी बराबर कितना हो जाएगा, ये पंद्रह डिग्री सॉरी पंद्रह सेंटीमीटर करके हो जाएगा ये। तो यहाँ से ये पंद्रह सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ पंद्रह सेंटीमीटर हो गया। तो अब हम लोग यहाँ पे ट्रिपलेट जानेंगे। ट्रिपलेट में अगर हम लोग देखते हैं तो ये जो आठ पंद्रह, तो अगला कितना हो जाएगा, ये सत्रह हो जाएगा। आठ पंद्रह और सत्रह का एक ट्रिपलेट होता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो हो गया हम लोगों का सत्रह हो जाएगा। तो यहाँ से इधर भी देखेंगे तो हम लोगों का सत्रह हो जाएगा। तो यही हमारा फाइंड आउट करना था, ए ओ बराबर ओ बी बराबर कितना हो जाएगा, ये सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर डी है यहाँ पे, ये सही उत्तर हो जाएगा। अगर आप लोगों को यहाँ पे अगर व्यास कहता या तो फिर डायमीटर कहता तो हम लोग सत्रह गुना दो करके चौंतीस कर लेते थे। जब हम लोग इसको इस प्रकार से आगे बढ़ाते और पूछता तो हम लोग ऐसे करते, लेकिन हम लोगों को सिर्फ ए ओ और ओ बी पूछा था, इसीलिए हम लोगों का सत्रह सेंटीमीटर ही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है ट्रिपलेट से आप लोग निकाल सकते हैं, नहीं तो फिर आप लोगों को क्या करना है, इसको निकालने के लिए आप लोगों को फिर करना होगा कि पंद्रह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर करेंगे तो हम लोगों का ए ओ का स्क्वायर हो जाता है। अब इसको सोल्व करेंगे तो आप लोगों को फिर भी सत्रह ही आंसर आएगा। तो आप लोग इसको सोल्व भी कर सकते हैं, नहीं तो अगर ट्रिपलेट याद है तो आप लोग यहाँ पे आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट से निकाल सकते हैं। तो आप लोग इसको सोल्व भी कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचास मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को दस सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की गति क्या होगी? ऑप्शन दिया हुआ है दस किलोमीटर प्रति घंटा, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा और सौ किलोमीटर प्रति घंटा। तो यह रेलगाड़ी यानी कि ट्रेन से रिलेटेड है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सारी चीज़ों को भी देख सकते हैं, मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया हुआ। तो यहाँ पे एक है रेलगाड़ी है, मान लेते हैं यह ट्रेन है जिसकी लंबाई दी हुआ है पचास मीटर, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को। तो ये जो है ट्रेन है हमारा और एक लंबा प्लेटफॉर्म है, ये प्लेटफॉर्म हो गया और ये है सौ मीटर का प्लेटफॉर्म है। तो ये जो ट्रेन है ये इस प्रकार से मूव कर रही है, तो ये ट्रेन जैसे इधर से जाएगी इसको पार करेगी, यानी कि ये खुद का जो लंबाई है और प्लेटफॉर्म का जो लंबाई है वह दोनों को पार करेगी। कितना सेकंड में? वो तो दस सेकंड में पार करेगी। यानी कि जो है यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया हुआ, तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस जो हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस जो हो जाएगा वो ऐड हो जाएगा, यानी कि ट्रेन का डिस्टेंस प्लस प्लेटफॉर्म का डिस्टेंस, यानी कि पचास प्लस सौ, तो डेढ़ सौ मीटर का ये टोटल डिस्टेंस हो गया, ये डिस्टेंस हो गया। और इसी को पार करने में कितना समय लेता है? तो दस सेकेंड लेता है, यानी कि टाइम भी यहाँ पे दिया हुआ है टेन सेकेंड, टेन सेकेंड दिया हुआ है। तो ये हमारा जो है इसको देख सकते हैं एक सौ पचास बट्टा दस मीटर पर सेकेंड, ये मीटर पर सेकेंड ये हमारा यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन हम लोगों को दिया गया कि इसमें किलोमीटर प्रति एच आर में दिया हुआ है, यानी कि बड़ा यूनिट में दिया हुआ है, तो हम लोगों को जाना है। तो मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर एच आर में जाने के लिए क्या करना होता है, तो इसको हम लोग अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं। ये मैंने आप लोगों को रेलगाड़ी वाले वीडियो में बता चुका हूँ। तो देखिए इसको one fifty divided by ten into eighteen by five कर लेंगे तो ये जीरो जीरो कटेगा, ये तीन से कट जाएगा। अब अठारह के साथ तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये चौवन हो जाएगा और ये किलोमीटर प्रति एच आर हो जाएगा। ये हमारा इस प्रकार से, क्योंकि हम लोग को बड़ा यूनिट में जाना था यहाँ पे, तो इसको एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर लिए हैं, तो फिफ्टी फोर किलोमीटर प्रति एच आर हो जाएगा। तो ऑप्शन आप लोग सी में देख सकते हैं चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। यह इसको इस प्रकार सोल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो स्पीड है वो क्या हो गया, डिस्टेंस बटा टाइम किया हुआ है इसी प्रकार से। तो ये वाला फॉर्म निकल करके आया है one fifty divided by ten metre per second, और इसी से हम लोग फिर किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज कर लिए हैं, जो कि हम लोगों का ऑप्शन में भी किलोमीटर प्रति घंटा में दिया था। इसी को इस प्रकार से बना लेना है। अगला क्वेश्चन है आयु से संबंधित, यानी कि age related क्वेश्चन है ये। तो एक वर्ष पहले पिता की आयु अपने पुत्र की आयु से चार गुनी थी। छः वर्ष पश्चात पिता की आयु पुत्र की आयु से दोगुनी से नौ वर्ष अधिक हो जाती है। उनकी आयु में अनुपात है तो तेरह अनुपात चार, बारह अनुपात पाँच, ग्यारह अनुपात तीन और नौ अनुपात तीन, ये आपका ऑप्शन भी दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, इस प्रकार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या, एक वर्ष पहले पिता की आयु अपने पुत्र की आयु से चार गुनी थी, तो मान लेते हैं जो है ये माना हो गया एक वर्ष पहले का बात है ये। तो हम लोग जो है पुत्र का मान लिए हैं एक्स वर्ष और पिता का हो जाएगा कितना हो जाएगा, तो फिर पिता का हो जाएगा अपने पुत्र के चार गुनी थी, यानी कि चार एक्स हो जाएगा। ये एक वर्ष पहले का बात है। फिर कह रहा है कि छः वर्ष के पश्चात पिता की आयु पुत्र की आयु से दोगुनी से नौ वर्ष अधिक हो जाएगी। तो छः साल के बाद बोल रहा है, यानी कि एक वर्ष पहले हम लोग माने हैं तो हम लोग फिर एक वर्ष बाद आएंगे, यानी कि वर्तमान में तो हम लोग को पहुंचना ही है, उसके बाद हम लोग छः साल का काउंटिंग करेंगे। तो वर्तमान में आने के लिए क्या करना होगा, प्लस वन एड करना होगा। तो पिता का हो जाएगा फोर एक्स प्लस वन, तो पुत्र का भी हो जाएगा एक्स प्लस वन। ये हो गया हम लोगों का पिता का और पुत्र का।
लेकिन छः साल के बाद बोल रहा है, यानी कि अब से छः वर्ष बाद फिर आना है, यानी कि फिर से हम लोगों को छः साल ऐड करना है, क्योंकि हम लोगों को बाद का बात कर रहा है तो प्लस छः इसमें ऐड करेंगे तो four x plus one plus six और इसमें x plus one plus six करेंगे तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस सेवन और ये हो जाएगा हम लोगों का एक्स प्लस सेवन, ये आ गया। अब यहाँ पे हम लोगों को जो कह रहा है उसको ध्यान से देखना है। तो छः वर्ष के पश्चात क्या हो जाएगा, पिता की जो आयु होगी वो पुत्र की आयु से दो गुने से नौ वर्ष अधिक हो जाएगी। तो ये जो निकल गया है ये वाला पुत्र की आयु उसकी दोगुनी से होगा, तो इसका दोगुना करना है, यानी कि इसका हम लोगों को दोगुना तो करना ही करना है। साथ साथ नौ वर्ष अधिक हो जाएगी, ये तो ऑलरेडी पहले ही बड़ा है तो हम लोगों को नौ साल को इधर में ही ऐड करना है। तो ये हम लोगों का फाइनल इक्वेशन बन गया इस प्रकार से। तो अब इसको हम लोगों को सॉल्व करना है। तो देखिए यहाँ पे फोर एक्स प्लस सेवन हो जाएगा और इसको पहले हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो टू एक्स प्लस फोर्टीन हो जाएगा और इधर में नौ हम लोगों को तो यहाँ पे रहेगा ही, तो फोर एक्स प्लस सेवन बराबर हो जाएगा two x plus twenty three हो जाएगा। अब यहाँ से सॉल्व करते हैं इसको, इस प्रकार से हम लोग घटा लेते हैं तो ये टू एक्स हो जाएगा, ये हम लोगों का टू एक्स और ये ट्वेंटी थ्री में से सेवन को घटा लेते हैं हम लोग, तो हम लोगों का हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी थ्री से हम लोग इसको घटाते हैं तो हो जाएगा सिक्सटीन, तो एक्स बराबर हम लोगों का आठ आ जाएगा। ये एक्स बराबर आठ वर्ष हो गया है। देखिए पुत्र का हम लोग एक्स माने थे तो इसका हमारा एट वर्ष हो गया है। अब हम लोगों को करना क्या है, तो उनकी आयु में अनुपात निकालना है। ये हमारा देख रहे हैं आप लोग, उनकी आयु में अनुपात है, तो यानी कि वर्तमान का बात कर रहा है, हम लोग को ये भी ध्यान रखना है। तो अब हम लोग वर्तमान में जाते हैं दोनों का, वो तो वर्तमान में कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स प्लस वन और इधर में हो जाएगा एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन मतलब एट प्लस वन और इसका हो जाएगा आठ इंटू चार प्लस वन यानी कि थर्टी थ्री बराबर ये हो जाएगा नाइन। अब इसी को हम लोगों को अनुपात में देखना है, तो अनुपात में क्या हो जाएगा, ये पिता हो गया और ये पुत्र हो गया। तो देखिए अनुपात में निकालना है thirty three divided by nine, तो तीन से काट लेंगे हम लोग तो ग्यारह अनुपात थ्री का अनुपात हम लोगों का निकल गया, जो कि ऑप्शन नंबर आप लोग देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी है इसका सही उत्तर। तो ये इस प्रकार से सोल्व करना है। तो हम लोगों को पहले एक वर्ष पहले का मानना है, फिर वर्तमान में, फिर छः साल के बाद मानना है, और उसके बाद में हम लोग सोल्व कर लेते हैं तो हम लोगों का इलेवन अनुपात थ्री का रेशियो यहाँ पे निकल जाता है, जो कि राइट आंसर भी है। आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी में भी देख सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज ए बी सी में समकोण है ए पर यदि ए बी बराबर चौबीस मिलीमीटर और ए सी बराबर सात मिलीमीटर तो बी सी है बीस मिलीमीटर, पच्चीस मिलीमीटर, तीस मिलीमीटर और पैंतीस मिलीमीटर। तो ये क्वेश्चन है। तो ये समकोण का बात करें तो हम लोग मान लेते हैं ये समकोण त्रिभुज ड्रॉ कर लेते हैं।
और ए पर है समकोण, यानी कि ये ए है तो बी है और ये सी मान लेते हैं। और ए बी जो है चौबीस मिलीमीटर, ए बी जो है ये चौबीस मिलीमीटर है और ए से सी है वो सात मिलीमीटर है। तो हम लोगों को इसको फाइंड करना है, यानी कि बी सी कितना है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग समकोण त्रिभुज का जो प्रॉपर्टीज होता है उसमें हम लोग ए बी का square plus A C square करके बी सी का स्क्वायर करके भी हम लोग निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों को ट्रिपलेट याद होगा, जो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है ट्रिपलेट, तो यहाँ पे आप लोग सात देख रहे हैं, सात चौबीस और अगला कितना हो जाएगा ये ये हम लोगों का पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि ये ट्रिपलेट में होता है। सात चौबीस है तो अगला पच्चीस है, ये ट्रिपलेट आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ट्रिपलेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग आसानी से इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। नहीं तो फिर आप लोग यहाँ पे कैसे कर सकते हैं, तो ये चौबीस का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर बराबर हमारा बी सी का स्क्वायर करेंगे, फिर ये पाँच सौ छिहत्तर प्लस ये फोर्टी नाइन हो जाएगा, तो ये बी सी का स्क्वायर, फिर इसको हम लोग स्क्वायर को इधर कर लेंगे तो रूट पाँच सौ छिहत्तर प्लस फोर्टी नाइन बराबर बी सी हो जाएगा। अब यहाँ पे छः सौ पच्चीस का रूट करेंगे तो फिर पच्चीस निकलेगा। ये इस प्रकार से भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अगर ट्रिपलेट याद है तो आप लोग सात चौबीस और पच्चीस कुछ ही सेकंड में इसको आसानी से बना सकते हैं। तो ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, ऑप्शन बी जो है वो पच्चीस मिलीमीटर का है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप लोगों को ट्रिपलेट भी ध्यान रखना है, ये भी काफ़ी कमाल की चीज़ें हैं क्योंकि आप लोग कुछ सेकंड में ही इसको बना सकते हैं। आप लोगों को इतना जो है सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं होगी, जो कि आप लोगों को टाइम सेव हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समलंब ट्रेपेजियम की समांतर भुजाएं 30 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है और उसका क्षेत्रफल 450 सेंटीमीटर स्क्वायर है। समांतर भुजाओं के बीच की दूरी क्या है, यह क्वेश्चन दिया हुआ है। और समलंब के बारे में मैंने आप लोगों को वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर सारी चीज़ों को भी देख सकते हैं मैथ्स वाले प्लेलिस्ट में। तो यहाँ पे जो समलंब का बात कर रहा है, तो समलंब चतुर्भुज का जो हम लोग पहले ड्रॉ कर लेते हैं इस प्रकार से, ये एक समलंब चतुर्भुज हो गया, ए बी सी और डी। इसमें से पैरेलल जो है वो कौन कौन सा है, तो वो है A B parallel C D, ये पैरेलल में है। और इनके बीच का जो है दूरी क्या है, इसी को निकालना है, यानी कि इनके बीच का जो दूरी है ये दूरी, या तो फिर हम लोग इस दूरी को कह सकते हैं एम और इसको एन मान लेंगे, तो सी एन या तो फिर डी एम, इसी को हम लोगों को निकालना है कि कितना होगा, ये है। तो देखिए समलंब चतुर्भुज का जो है क्षेत्रफल भी दिया हुआ है, तो हम लोगों को पता है, आप लोगों को भी अच्छे से मालूम ही होगा कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो वो होता है एक बटा दो गुना समांतर भुजाओं का योग मल्टीप्लाई भुजाओं के बीच की दूरी, यानी कि समांतर भुजाओं के बीच की दूरी, यह होता है फॉर्मूला, मैंने आप लोग को बताया हुआ। तो ये क्षेत्रफल दिया हुआ है फोर फिफ्टी, ये one twenty one by two, समांतर भुजाओं का योग कितना हो जाएगा, तो ये हम लोगों का जो दिया गया था समांतर भुजा तीस सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर, यानी कि ए बी हम लोगों का तीस है, ए बी हम लोगों का तीस है और सी डी है हमारा बीस, यहाँ पे दिया हुआ इस हिसाब से। तो इसको हम लोग जोड़ लेते हैं यहीं पर, तो पचास हो जाएगा। और जो डिस्टेंस है, यानी कि यहाँ पे मैं डी ही लिख दे रहा हूँ डिस्टेंस, तो इसको हम लोग अब सॉल्व कर लेते हैं। तो फोर फिफ्टी इंटू टू और ये फिफ्टी इंटू डिस्टेंस, यानी कि डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हो गया हम लोगों का, ठीक है। तो अब हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हमारा कट जाएगा, पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा और ये टू बराबर ये डिस्टेंस है। और ये डिस्टेंस की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं हम लोग सी एन या तो फिर डी एम लिख सकते हैं इसको। तो अब यहाँ पे साफ साफ देख रहे हैं ये एटीन हो गया, तो ये सेंटीमीटर देख रहे हैं आप लोग, सेंटीमीटर में कह रहा है, तो ये सेंटीमीटर ही हमारा आंसर हो जाएगा। तो डिस्टेंस हम लोगों का इस वाला डिस्टेंस को ही निकालना था, जो कि आंसर आप लोगों का आ गया। ऑप्शन नंबर आप लोग बी देख सकते हैं अठारह सेंटीमीटर। तो यही समांतर भुजाओं के बीच की जो दूरी है वो निकालना था, तो हम लोगों ने इस प्रकार से निकाल लिया। तो आप लोग समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है वो होता है एक बटा दो गुना समांतर भुजाओं का योग गुना समांतर भुजाओं के बीच की दूरी। इस फॉर्मूला को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एज से रिलेटेड है। तो मोहन अपने पिता की आधी आयु का है। पंद्रह वर्ष पहले मोहन अपने पिता की आयु के एक बटा तीन आयु का था। पाँच वर्ष बाद मोहन कितने वर्ष का होगा? ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, इस प्रकार क्वेश्चन भी पूछे ही जाते हैं। तो ये जो है मोहन अपने पिता की आयु का आधु है, तो ये है माना कि क्या है, वर्तमान में हम लोग बात करते हैं इसको वर्तमान में। तो जो अपने पिता की आधी आयु का है, यानी कि अगर हम लोग पिता का एक्स मान लेंगे तो पुत्र का कितना होना चाहिए, तो पुत्र का होना चाहिए एक्स बटा टू होना चाहिए, क्योंकि आधी आयु का कह रहा है, तो इसीलिए पिता का उम्र का आधा हो गया। पंद्रह वर्ष पहले का बात कर रहा है, अब यहाँ पे देखिए पंद्रह वर्ष पहले का बात कर रहा है, तो पिता का कितना हो जाएगा एक्स माइनस पंद्रह और इसका भी हो जाएगा एक्स बटा टू माइनस पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पिता की आयु के एक बटा तीन आयु का था, तो ये जो है पिता का उम्र जो है उसका एक बटा तीन होगा। कौन होगा, तो ये होगा मोहन, यानी कि पुत्र है, यानी कि यही मोहन है। तो ये हो जाएगा इसके बराबर हो जाएगा। ये इक्वेशन हम लोगों का इस प्रकार से बन गया है। अब पाँच वर्ष बाद मोहन कितने वर्ष का होगा ये भी कह रहा है, तो पाँच वर्ष के बाद का हम लोग बात करेंगे, तो पहले इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं किस प्रकार से। तो देखिए ये हो जाएगा एक्स माइनस फिफ्टीन बटा पंद्रह बराबर हो जाएगा एक्स बटा टू माइनस फिफ्टीन है, तो इसको हम लोग सोल्व करते हैं x minus fifteen divide by three और इसको सॉल्व करते हैं तो एक्स माइनस थर्टी हो जाएगा। फिर इसको जैसे सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस थर्टी बराबर थ्री एक्स माइनस नाइन्टी, ये है। अब हम लोग इसको इस पार से उस पार करते हैं तो ये टू एक्स इधर आने के बाद एक्स बन जाएगा और ये माइनस नाइन्टी है, इधर में जाने के बाद प्लस हो जाएगा तो ये सिक्सटी हो जाएगा। तो ये एक्स बराबर सिक्सटी हो गया है। तो ये कब का है? तो ये हमारा पिता का उम्र है वर्तमान में, क्योंकि हम लोगों ने वर्तमान में एक्स माना था। तो पाँच वर्ष के बाद किसका पूछा? तो मोहन का पूछा है यहाँ पर, मोहन का। तो मोहन का है जो यानी पुत्र है, इसका पहले हम लोगों को निकालना क्या है? तो वर्तमान में निकालना है वर्तमान आयु किसका, तो पुत्र यानी कि मोहन का, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स बटा टू है, तो एक्स बटा टू कर लेते हैं, यानी कि एक्स सिक्सटी है टू, यानी कि थर्टी ईयर्स हो गया है मोहन का वर्तमान आयु। लेकिन हम लोग को पाँच वर्ष के बाद कहा है, यानी कि पाँच वर्ष के बाद फिर से हम लोगों को जाना है पाँच वर्ष बाद, यानी कि इसमें हम लोगों को फिर थर्टी प्लस पाँच वर्ष ऐड करना है, तो कितना हो जाएगा पैंतीस वर्ष। तो ये है हमारा फाइनल आंसर और यही उत्तर भी है। तो देखिए ऑप्शन क्या है, ऑप्शन ए में है पैंतीस वर्ष, तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आप लोगों को इस प्रकार से इसको सॉल्व कर लेना है। दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में भी ऐसे ही मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे जो कि एग्जाम से रिलेटेड है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हम लोग उसी प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आप लोगों को अगर इस प्रकार के क्वेश्चन मिलते हैं जो मैंने अभी आप लोगों को बताया, तो आप लोग आसानी से इस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। तो इस जो क्वेश्चन है इसका जो सही उत्तर है वह है थर्टी फाइव ईयर्स। तो आप लोगों को इस प्रकार से सिस्टमेटिक ढंग ढंग से आराम से स्टेप बाय स्टेप बना लेना है, तो आप लोगों को भी आसानी से ये वैल्यूज़ और आंसर मिल जाएंगे।